पिछले एपिसोड में आपने देखा कि चांदनी पार बार कौशल को माणने की कोशिश करती है, लेकिन हर बार किसी न किसी वजह से एक कौशल बच जाता है। वह कौशल के कॉलिज तक भी पहुच गई थी, लेकिन वहाँ भी चांदनी अंसफल हो जाती है। तो आखिरकार चांदनी एक सुन्दर लड़की का रूप लेकर कौशल के रेस्टरॉं में कस्टमर बन कर जाती है, जहां कौशल उसे देख कर बहुत खुश हो जाता है। बादने चांदनी कौशल को डसने के लिए उसकी कार में छिप जाती है। अब आगे। कौशल कार में बैठ जाता है और बैठते ही वह डैशबोर्ट के नीचे बना एक बॉक्स खोलता है और उसमें से महादेव की एक तस्वीर निकाल कर सामने रख देता है और प्रणाम करता है। बस आज तो क्या ही बताऊं बहुत ही खुश हो मैं आज। ओ अच्छा बताना फिर आज ऐसा क्या हुआ है। पहले तू बता तूने कैसे फोन किया। कि पहली नजर में मुझे उस लड़की से प्यार हो गया है। वही पीछे नागिन रूप में बैठी चाननी यह बात सुनकर हैरान हो जाती है। सैम जिन्दगी में पहली बार किसी लड़की को देखकर ऐसा फिल हुआ था मुझे। ओ अच्छा तो फिर उस लड़की से बात तो करता। मैंने कोशिश की लेकिन एक ही पल में वो लड़की वहां से चली गई थी। पता नहीं अब दोबार आएगी भी या नहीं आएगी। अरे चिंता क्यों करता है जरूर आएगी यार। मैं तो चाहता हूँ वो आए। बस उसी का इंतज़ार है अब तो जिन्दगी में पहली बार को इतना अच्छा लगा है। वेरी गुड तरक्की पर है भाई तू। अच्छा चल ठीक है अभी मैं ड्राइव कर रहा हूँ बाद मैं करता हूँ बाद। ओके भाई बाई। तो कौशल अपने दिल का हाल अपने दोश से बता देता है और वहीं चान्दनी अब कुछ नया प्लान बना रही थी। ना चानि क्यों ये बार बार बच रहा है। महा चानि क्यों अभास हो रहा है कि बाबा मुझसे बात करना चाहती है। तो चान्दनी अपने आखें बंद करके बाबा का ध्यान करती है तब ही उसे बाबा की आवास सुनाई देती है। प्रणाम बाबा। पुत्री मैं कबसे तुम्हारा इंतजार कर रहा था। हाँ बाबा मुझे भी एहसास हुआ था कि आप मुझसे बात करना चाहती है हाँ पुत्री, मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करनी थी हाँ बाबा, बताए ना क्या बात है पुत्री, तुम जिस कारे के लिए लंदन गई हो तुम्हारा वो कारे बिल्कुल भी उचित नहीं है ये, ये अब क्या कह रहे हैं बाबा मेरे जिन्दगी का एक ही तो लक्षे है और वह उचित ही है नहीं पुत्री, मैंने घोर तवस्या करके ये पता लगाया है कि तुम्हारे माता पिता की मृत्यू जरूर आग लगने से हुई थी लेकिन उन बाब बेटे ने ये सब जानबूच का नहीं किया था बलकि वो तो जानते तक नहीं थे कि उस घास के धेर में तुम्हारे माता पिता है बाबा, ये आप कैसी बाते कर रही है आप मुझे मेरे लक्षे से भटका रही है नहीं पुत्री, मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे हाथों को अनर्थ हो जाए इसलिए मैं तुम्हें साबधान करना चाहा रहा हूँ तुम वहां से वापस चलियाओ बाबा, मैं अब किसी के बह काफे में भी नहीं आऊंगी मैं जिस कारे के लिए इतनी दूर आई हूँ उस कारे को मैं पूरा करके ही आऊंगी लेकिन तुम दर्दोश इंसानों को मौत की सजा दोगी तो तुम्हें आप रात बोध हमेशा रहेगा बाबा, मेरी आपसे हाथ जोड कर बिनती है खृपिया, मुझे मेरी मार्क से मत भटका ही है